हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका G S I Q education के इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल से पता चल गया होगा कि बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी के द्वारा सीडीपीओ के लिए 55 सीटों पे कुल रिक्तियां आई हुई हैं। तो इसको मैं बता रहा हूं यहाँ पे कि कैसे इसको फिलअप करना है और कैसे इसकी तैयारी करना है। तो ठीक है, तो चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो ये जो बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ये पिछली बार जो सीडीपीओ का जो पेपर हुआ था उसमें मात्र 30 सीटों के लिए वो वैकेंसी आई हुई थी, लेकिन इस बार 55 सीटों के लिए वैकेंसी आई है, जिसमें यहाँ पे आ, मतलब जो दिया गया है कि इसमें से कौन से आ, किस कैटेगरी के लिए कितना सीटों का प्रावधान किया गया है तो वो देखेंगे हम। तो यहाँ पे अनारक्षित जो है रिजर्व है 22 पद है, जिसमें से 35% जो क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप कुल पदों से पदों में से महिलाओं के लिए अनुमान्य पदों की संख्या है सात। एक चीज़ और बता दें कि पहले जो सीडीपीओ का जो पेपर होता था वो केवल महिलाओं के लिए ही होता था, लेकिन पिछली बार से क्या किया जा रहा है कि इसमें पुरुष भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो पुरुष भी अप्लाई इसको कर सकते हैं। ईडब्ल्यूएस का जो सीट है वो पाँच सीट है और पैंतीस परसेंट जब वो करेंगे हम तो दो सीट महिलाओं के लिए है, ठीक है। फिर अनुसूचित जाति के लिए नौ सीट है, अनुसूचित जनजाति के लिए कोई सीट इसमें नहीं है, लेकिन अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए ग्यारह सीट है और पिछड़ा वर्ग के लिए छः सीट है और पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए दो सीट है। टोटल यहाँ पे पचपन सीटें हैं। तो आप लोग अगर अच्छी अच्छा खासा इसका तैयारी है तो आप लोग इसको डाल सकते हैं, ठीक है। फॉर्म और तैयारी में लग जाइए, मैं मैं आपको तैयारी करवा दूंगा। और यूट्यूब के इस चैनल में आप जाइएगा प्लेलिस्ट में, वहाँ से बहुत सारे वीडियो जो बीपीएससी का जैसे पेपर होता है ना, सेम वैसे ही इसका भी पेपर होता है, ठीक है। 150 अंक नीचे मैं दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन में जो है वो दिखा देता हूँ यहाँ पे कि कैसे इसका पेपर होगा। तो चयन का जो प्रक्रिया है और इसका जो वेतनमान है, सबसे पहले मैं वेतनमान की अगर बात करूं तो तिरपन हज़ार एक सौ से लेकर के एक लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ लेवल नाइन का इसका वेतन है। शैक्षणिक जो योग्यता है, इसमें क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री चाहिए। आयु सीमा आप लोग देख सकते हैं कि एक आठ दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष होना चाहिए। अधिकतम जो अनारक्षित जो मतलब अनडिजर्व्ड जो पुरुष है उसके लिए सैंतीस वर्ष चाहिए। जो बीपीएससी की जो बीपीएससी का जो हम लोग देते हैं ना लोक सेवा आयोग के द्वारा जो एसडीएम डीएसपी ये सब पोस्टों के लिए देते हैं, पोस्ट के लिए देते हैं, तो वैसा ही सेम है। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़े वर्ग की महिला एवं अनारक्षित अनारक्षित जो महिला है चालीस वर्ष है और अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिला के लिए बयालीस वर्ष है, ठीक है। तो इसका पीडीएफ मैं डाल दूंगा वहाँ पे, आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब इसका जो चयन प्रक्रिया होगा तो कैसे एग्जाम होगा तो उसको देखेंगे। तो इसका जो एग्जाम होगा सबसे पहले एक प्रारंभिक परीक्षा होगा, ठीक है, यानी कि पीटी का एग्जाम है, प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा, जिसमें सामान्य ज्ञान का एक पत्र, जैसे कि बीपीएससी का हम लोग एग्जाम देते हैं तो वैसे ही इसमें से डेढ़ सौ अंकों का जो होता है वो पेपर होगा और 150 अंक जो है वो मतलब 150 अंक के होंगे और दो घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद से जब आप प्रीलिम पीटी पास कर, करते हैं, प्रीलिमिनरी टेस्ट को आप क्वालिफाई कर लेते हैं, तो आपको मुख्य परीक्षा के लिए फिर से आवेदन करना पड़ेगा और मुख्य परीक्षा के लिए आपको बुलाया जाएगा। तो मुख्य परीक्षा में अनिवार्य विषय में सबसे पहले जो है वो सामान्य हिंदी, ठीक है, सामान्य हिंदी इसमें सौ अंक का होगा और तीन घंटे का समय दिया जाएगा। फिर जीएस पेपर वन होगा और फिर जीएस पेपर टू होगा, जिसमें से तीन तीन सौ, तीन सौ अंक के और तीन सौ अंक के दो पेपर मतलब अब जीएस फर्स्ट और जीएस सेकंड लिए जाएंगे, ठीक है, जैसे बीपीएससी का होता है एग्जाम, ठीक है, सेम सारे सिलेबस वही है। हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखने की इसमें ज़रूरी है कि जो वैकल्पिक विषय हमारा होगा, यानी कि ऑप्शनल सब्जेक्ट जो होगा, वो ऑप्शनल सब्जेक्ट हम अपनी मर्जी से यहाँ पे चूज नहीं कर सकते। यहाँ से चार सब्जेक्ट दिया गया, चार सब्जेक्ट्स में से ही एक सब्जेक्ट को हम लोग चूज कर सकते हैं। जैसे कि पहला है गृह विज्ञान यानी कि होम साइंस है, फिर मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी है, और फिर यहाँ पे है समाजशास्त्र है यानी कि सोशलॉजी है, एवं और चार नंबर में है श्रम एवं समाज कल्याण, जिसको एल एस डब्ल्यू हम लोग बोलते हैं, ठीक है, L S W labour and social welfare, श्रम एवं समाज कल्याण। जी ये तीन सौ अंक का होगा, ये भी तीन घंटे के बाद। तो ये जो आप, आप उसके बाद से जब आप मुख्य परीक्षा अब क्लियर करते हैं तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू जो होगा आपका 120 अंक का होगा। यहाँ पे सिलेबस का भी जिक्र किया गया है कि प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य विज्ञान और राष्ट्रीय एवं जो प्री प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा तो उसमें सामान्य विज्ञान यानी कि जन, जो जनरल साइंस जो होता है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, उससे, और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो समसामयिक घटनाएं हैं उससे यानी कि करेंट अफेयर से क्वेश्चंस रहेंगे, भारत का इतिहास से क्वेश्चन रहेगा तथा बिहार के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, बिहार के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, सामान्य भूगोल रहेगा, बिहार के प्रमुख भौगोलिक प्रभाग तथा यहाँ की महत्वपूर्ण नदियां से संबंधित प्रश्न रहेंगे, भारत की राज व्यवस्था यानी कि इंडियन पॉलिटी और आर्थिक व्यवस्था यानी इंडियन इकोनॉमी। फिर उसके बाद से आज़ादी के जो पश्चात यानी आज़ादी के बाद का जो बिहार की जो अर्थव्यवस्था थी उससे के प्रमुख परिवर्तन क्या-क्या हुए उससे संबंधित प्रश्न रहेंगे, और भारत का राष्ट्रीय आंदोलन तथा इससे बिहार का योगदान तथा सामान्य मानसिक योग्यता को जांचने वाले प्रश्न होंगे। मतलब कि हम कह सकते हैं कि सेम जैसे कि बीपीएससी का हम लोग जो एग्जाम देते आए हुए हैं वैसे ही सीडीपीओ का भी प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा, ठीक है। तो ये आपका प्रीलिमिनरी का वो आपका क्या हो गया, सिलेबस हो गया, ठीक है।
यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है कि कैसे किस तरह से फॉर्म को फिलअप करना है। तो आप लोग अगर फॉर्म भरने की योग्यता को रखते हैं तो एक बार इस नोटिफिकेशन को आप लोग बढ़िया से क्या कीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। और इसको आप क्या कीजिएगा कि देखने के लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ मैं अपलोड कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और आप इसको पूरा अच्छी तरह से नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा, तभी फॉर्म को भरिएगा। यहाँ पे आरक्षण से संबंधित प्रावधान को भी दिया गया है कि कैसे कैसे अप्लीकेबल होगा, ठीक है। और फिर आप इसको फॉर्म को मतलब आप इसको, इस फॉर्म को आप लोग डाल लीजिए, बहुत ही अच्छा है। पचपन सीट है, लेकिन कोई नहीं। पिछली बार की बात करें तो पिछली बार अगर तीस सीट था तो लगभग उसमें अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद पचपन हज़ार के करीब में, सॉरी उनचालीस हज़ार के करीब में लोगों ने इस परीक्षा को दिया था, ठीक है। कट ऑफ जो है, कट ऑफ पिछली बार जो गया था जनरल का, मेल का कट ऑफ था 98 और फीमेल जनरल का कट ऑफ था 91। तो वहीं बीपीएससी के करीब नहीं होता है, थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करने की ज़रूरत है क्योंकि सीट कम है, लेकिन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है कि क्या-क्या चीज़ को आपको मतलब चाहिए और कौन-कौन सा आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ऑनलाइन जो है आपको आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो है, ठीक है, तो ये पाँच तीन यानी कि पाँच मार्च 2021 से इसको इस फॉर्म को भरा जाएगा और अंतिम तिथि जो है वो एक चार यानी एक अप्रैल तक इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। और यहाँ पे और भी जो नोटिफिकेशन जो दिया गया है, इंस्ट्रक्शन जो दिया गया है कि कैसे क्या करना है, रजिस्ट्रेशन के बाद को अभ्यर्थी को उसके डैशबोर्ड पे रजिस्ट्रेशन डाटा को एडिट करने का ऑप्शन, मतलब अगर आप कोई आ, मतलब वो गलती से कुछ भर देते हैं तो हमें एडिट का भी ऑप्शन आता है, लेकिन सावधानी रखिएगा कि एक ही बार में सही से फॉर्म को फिलअप किया जाए, ठीक है। तो इस फॉर्म को बिना देरी किए हुए पाँच मार्च से स्टार्टिंग हो रहा है, तो इसको आप लोग भर दीजिए। और इसकी तैयारी करने के लिए आप लोग हम इस चैनल के जो प्ले लिस्ट में जाइएगा तो वहाँ पे बिहार से संबंधित सारे तथ्यों को, बिहार का भूगोल, बिहार का इतिहास, उसके बाद से इंडियन हिस्ट्री, बहुत सारे एन सी सार संग्रह, बहुत सारे चीज़ों को आप देखिए वहाँ पे पढ़ाया गया है। आप लोग उसको उसको केवल कर लीजिएगा, ठीक है, रिवीजन बेसिस के तौर पे तो आप लोगों का हो जाएगा। करेंट अफेयर्स की कैसे तैयारी करनी है तो उसका भी आ, कैसे इस परीक्षा को क्लियर करना है, तो उसके लिए भी एक वीडियो को बनाया गया है, आप लोग प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ से मिल जाएगा। और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को बता दीजिए कि ये पचपन सीटों के लिए बिहार लोक सेवा आयोग ने बहुत ही अच्छा नोटिफिकेशन दिया है और पचपन इसमें सीटें हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब किसी को बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।